फ्रेंड्स, आज हम SINGLE PHASE MOTOR को reverse forward connection, power control wiring और मोटर को रन कराएंगे। साथ ही साथ मोटर की वाइंडिंग का रेजिस्टेंस देखेंगे और कैपेसिटर की वैल्यू चेक करेंगे, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे ये मोटर आपको चालू कर देता हूँ, स्टार्ट। तो सबसे पहले देख लो, ये SINGLE PHASE की मोटर है, इसकी प्लेट दिखा दो, ये देखो, ठीक है। ये SINGLE PHASE की मोटर है, पॉइंट थ्री सेवन किलोवाट की है, पॉइंट फाइव एच पी की है। ये इसका कैपेसिटर है, रनिंग कैपेसिटर। स्टार्टिंग कैपेसिटर इसमें नहीं है, रनिंग कैपेसिटर ओनली है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले रनिंग कैपेसिटर की वैल्यू चेक कर लेता हूं कितनी है। तो वैल्यू चेक करने से पहले बता देता हूं, ये एल सी आर मीटर है। इस मीटर में तीन चीज आती हैं। एक तो रेजिस्टेंस वैल्यू आती है ओम में, दो सौ बीस ओम से चलता है, बीस ओम की रेंज है, दो सौ ओम, और ये टू के, ट्वेंटी के, दो सौ के और बीस मेगा ओम। और ये कैपेसिटेंस है, ठीक है, कैपेसिटर, और ये इंडक्टेंस है एल। देख रहे हो, ये तीन चीज नापता है, L C R, L inductance, C capacitance, R resistance. तो मैं मल्टीमीटर से भी नाप सकता हूँ, मल्टीमीटर भी अपने पास, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं मल्टीमीटर से न नाप के, चूंकि कैपेसिटर है, कैपेसिटर को मल्टीमीटर से नापने में दिक्कत हो, कैपेसिटर से नहीं नापेगा, इसी से हम मेजर करेंगे। तो मैं रेजिस्टेंस भी वाइंडिंग का इसी से नाप दूंगा, ठीक है। तो मैं सबसे पहले नापता हूं। तो मैंने क्या करा, दोनों प्रोब ले ली, दोनों प्रोब लेके कैपेसिटर जो लगा हुआ है, ये जो कैपेसिटर है, पहले ये कैपेसिटर की दो तार है, देखो ये दो तार दिख रहा है ना, ये वाली दिख रही है दोनों। ये मैं यहाँ पे पहले यहाँ पे कैपेसिटेंस पे लगा देता हूँ, और ये दो सौ माइक्रोफैराड पे मैंने दो माइक्रोफैराड, बीस माइक्रोफैराड, दो सौ माइक्रोफैराड मैं यहाँ पे इसको रखता हूँ, ठीक है। तो दो सौ माइक्रोफैराड पे मैंने रखा, क्योंकि कैपेसिटर जो लिखा है ना यहाँ पे देखो, कैप कैपेसिटर रन बीस माइक्रोफैराड चार सौ चालीस वोल्ट दिख रहा है ना, ये देखो बीस माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है। तो मैं इसको बीस पे तो नहीं रखूंगा, मैं इसको दो सौ माइक्रोफैराड पे रख लेता हूं, ठीक है। तो दो सौ माइक्रोफैराड पे मैंने नोब को सेट कर लिया, देखो ये नोब सेट हो गई दो सौ पे, और मैं इसको मेजर करता हूं कैपेसिटर को। एक तार मैंने यहां ली और एक मैंने यहां लगा दी। अब देखो ये वैल्यू जो आ रही है वो सोलह पॉइंट आठ माइक्रोफैराड आ रही है। देखो माइक्रोफैराड लिखा है ना, दिख रहा है ना, दिख रहा है माइक्रोफैराड पल्ली साइड में, राइट साइड में, हाँ हाँ अब दिख रहा है सोलह पॉइंट आठ माइक्रोफैराड।
हाँ हाँ
छियासी कहाँ से आ गई परछाई, ठीक है। अब ये सोलह पॉइंट आठ माइक्रोफैराड और इस पर लिखा है बीस, इसका मतलब इसकी कैपेसिटर की वैल्यू थोड़ी सी कम है, ठीक है। तो हम क्या है दूसरा कैपेसिटर लगा सकते हैं इसमें बीस माइक्रोफैराड के लिए। अभी हम इसी से इसको चलाएंगे, ठीक है। तो कैपेसिटर चेक कर लिया। अब आता है वाइंडिंग का रेजिस्टेंस। तो इसमें दो वाइंडिंग है, एक तो है स्टार्टिंग वाइंडिंग, ये तो सप्लाई की तार है। तो ये जो है ना दो वाइंडिंग, देखो इस पे लिखा है, इस पे ना लिखा होगा, देखो रनिंग, ये आर लिखा है ना, ये रनिंग वाइंडिंग है, है ना। और दूसरी वाइंडिंग ये है, ये देखो मैं इसका यहाँ पे टर्मिनल दिखा देता हूँ। ये देखो इस टर्मिनल पे, इस टर्मिनल में ये है M W one, M W one का मतलब मेन वाइंडिंग, और ये auxiliary winding A W one. M माने मेन, ए माने एक्सिलरी। तो जहां पे ए डब्ल्यू वन है, जैसे ये ए है, ए दिख रहा है ए डब्ल्यू वन, और ये एक्सिलरी वाइंडिंग हो गई, और एम डब्ल्यू वन है ये मेन वाइंडिंग हो गई। तो ये वाली मेन वाइंडिंग है और ये वाली एक्सिलरी वाइंडिंग है। तो मैं इसका पहले रेजिस्टेंस नाप लेता हूं दोनों वाइंडिंगों का। तो ये जो है ना एक्सिलरी वाइंडिंग, देखो यहां पे आ रहा है हमारा, हाँ ये हमारी जो, सॉरी मैं रेजिस्टेंस पे पहले लगा लेता हूं। रेजिस्टेंस में मैं लगाता हूं दो सौ ओम पे, ठीक है। दो सौ ओम रेजिस्टेंस पे मैं इसको रख लेता हूं और यहां पे वैल्यू को मेजर करता हूं। तो हाँ ये आ रहा है eight point seven point nine eight point zero ohm के समथिंग आ रहा है, ठीक है, क्लियर है। अब मैं दूसरी वाइंडिंग देखता हूं, ये दूसरी वाइंडिंग है। दूसरी वाइंडिंग के साथ अगर रेजिस्टेंस वैल्यू है वो भी हमारी सेवन पॉइंट नाइन ओम आ रही है। इसका मतलब seven point nine, seven point eight, seven point nine दोनों का लगभग सेम रेजिस्टेंस है। हालांकि स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग का डिफरेंस वैसे होना चाहिए, बट यहाँ पे दोनों में रेजिस्टेंस वैल्यू सेम है। अब इसका मैं वायरिंग डायग्राम वहां पर दिखा देता हूं।
मोटर की ये रनिंग वाइंडिंग के दो सिरे हैं, रनिंग वाइंडिंग, और ये दो सिरे स्टार्टिंग वाइंडिंग के, स्टार्टिंग, ठीक है। अब दोनों का रेजिस्टेंस वैल्यू सेम है, इसका भी सेम है, करीब एट ओम के करीब आ रहा है, और इसका भी समथिंग बराबर आ रहा है, तो दोनों वाइंडिंग लगभग सेम है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैपेसिटर ले लेंगे। तो ये जो कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर का जो मान है वो है सोलह पॉइंट सात माइक्रोफैराड या एम एफ डी लिख सकते हो उसको, जबकि कैपेसिटर कितना होना चाहिए, बीस एम एफ डी का, तो थोड़ा सा कम है। अब मैं यहां से लाता हूं फेज, तो फेज को मैं क्या करता हूं, यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूं रनिंग वाइंडिंग के इस सिरे पे। तो ये रनिंग वाइंडिंग वन और रनिंग वाइंडिंग टू, और ये एक्सिलरी वाइंडिंग वन और एक्सिलरी वाइंडिंग टू, ऐसे इसके सिरे हैं। तो ये जो स्टार्टिंग है वो एक्सिलरी है। अब मैं क्या करता हूं कि इसको यहाँ पे जोड़ देता हूं कैपेसिटर, कैपेसिटर से ये वाइंडिंग हो गई, और ये दोनों सिरे यहाँ से जोड़ के और यहाँ से दे देते हैं हम इसको न्यूट्रल। तो ये इसका कनेक्शन डायग्राम होगा। अब ये दोनों की वाइंडिंग सेम है, अगर हमको डायरेक्शन चेंज करनी है तो हम क्या करेंगे कि मान लो ये हमारी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, तो एंटी क्लॉकवाइज करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है। हमको क्या है कि ये वाली जो कैपेसिटर की तार है, ये हम यहाँ पे कैपेसिटर की वायर को चेंज करेंगे, ठीक है ना, और कैपेसिटर की तार को चेंज करके हम डायरेक्शन को चेंज करेंगे, वो हमारी फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेगी, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पे आपको करके एक बार दिखाता हूँ, एक बार करना,
हाँ।
हाँ लगाओ, एक बार, हाँ हटाओ, हाँ लगाओ। अभी देखो जो डायरेक्शन है ना क्लॉकवाइज है, देखना है ना, लगाओ, चलाओ, ठीक है ना। बस मोटर की जो डायरेक्शन आ रही है वो क्लॉकवाइज आ रही है, ठीक है ना, ठीक है। अब हमें डायरेक्शन चेंज करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन तो ये है कि जो हमारी रनिंग वाइंडिंग का ये सिरा है और दूसरा स्टार्टिंग का है, अगर हमारी वाइंडिंग की रेजिस्टेंस वैल्यू सेम है तो हम क्या करेंगे, जो कैपेसिटर लगाए ये तार कैपेसिटर, ये वाली जो तार है जो हमारा कैपेसिटर है, अभी हमारा कैपेसिटर कौन सी वाइंडिंग में है, इस वाइंडिंग में। हम क्या करेंगे कि इसके सिरे बदल देंगे। जो सिरा ये है, इस सिरे को यहाँ से हटाएंगे, ये सिरा। अब क्या है कि हमारा जो सप्लाई यहाँ आई, ये सप्लाई यहाँ से यहाँ पे आ गई और हमने क्या करा, इस वाइंडिंग को कैपेसिटर पे ले लिया। अब हमारी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। एक मेथड तो ये है। दूसरा मेथड क्या है कि हम जो एक्सिलरी वाइंडिंग के दोनों सिरे, इनको हम इंटरचेंज कर देंगे। इनको इंटरचेंज करेंगे तो हम उसमें मेथड में क्या करेंगे कि इसको हटा के इसको मैं एज it is कर देता हूं और इसको यहां हटा देता हूं, ठीक है। और ये जो सिरे हैं एक्सिलरी वाइंडिंग के, वो दोनों सिरे ये पलट देंगे तो auxiliary winding A W two और A W one, A W one को यहाँ जोड़ देंगे, मतलब जो ए डब्ल्यू वन इधर था वो उधर गया, वो इधर गया, तो अभी हमारी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। बट ध्यान रहे कि जब हमारी डायरेक्शन चेंज होगी तो इसमें ये वाला मेथड ज्यादा ठीक है अगर वाइंडिंग में रेजिस्टेंस अलग अंतर है तो, अदरवाइज आप वाइंडिंग के रेजिस्टेंस सेम है तो आप यहीं पे कैपेसिटर के कनेक्शन चेंज करके डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी प्रैक्टिकली कैपेसिटर के कनेक्शन चेंज करके इस वाले से मैं डायरेक्शन चेंज करके आपको दिखाता हूँ। मैंने क्या करा, सप्लाई यहाँ दे दी और इसको यहाँ जोड़ दिया। अब ये इस कनेक्शन पे मैं देखता हूँ जो डायरेक्शन आ रही थी वो अब चेंज होगी। अब देखो अपने डायरेक्शन चेंज कर दी है, एक बार ऑफ करना, अभी देखो ना डायरेक्शन उल्टी होगी, चलाओ ये छोड़ दो, जो पॉइंट है ना कट पॉइंट, देखो ये पॉइंट, ठीक है ना। अब ये डायरेक्शन चेंज हो गई, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे इसका डी स्टार्टर बना दूँ। अब मैं इसका स्टार्टर के थ्रू चलाऊंगा, तो मैंने क्या है कॉन्टैक्टर ले लिया, इस कॉन्टैक्ट में L one T one L two T two connection दे दिया और ये मान लो थर्टीन फोर्टीन। अब ये हमारा एम सी बी है, मेन एम सी बी से हमने कनेक्शन कर दिया, मेन वाइंडिंग को गई तार, इसके साथ कैपेसिटर से होती हुई एक्सिलरी वाइंडिंग को गई, और जो हमारा न्यूट्रल है, न्यूट्रल हमारा सीधा यहाँ पहुंच गया, और न्यूट्रल से हमारा क्या होगा, ये कॉमन हो गया एम डब्ल्यू टू और ए डब्ल्यू टू। यहाँ पे हमने एक स्टार्ट बटन ले ली, स्टार्ट करने के लिए, और ये स्टॉप बटन लगा दी, और ये कॉन्टैक्टर की कॉइल है, कॉन्टैक्टर कॉइल। तो हमने क्या करा, यहां से स्टार्ट बटन ली। जब हम स्टार्ट बटन को दबाएंगे कॉन्टैक्टर की कॉइल ऑन होगी और ये कॉन्टैक्ट दोनों टच होंगे और हमारी मोटर चल जाएगी। अब हम बटन छोड़ देंगे तो ऑफ हो जाएगी। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे होल्डिंग करा देंगे। तो होल्डिंग के लिए हमने ये पॉइंट हमने लगा लिया। अब हमारी यहाँ से होल्डिंग हो जाएगी। स्टार्ट किया, होल्ड हुआ, और जब हम स्टॉप बटन दबाएंगे तो हमारा ऑफ हो जाएगा। तो मैं एक स्टार्टर के साथ कनेक्शन दिखा देता हूँ। इससे पहले मैं मोटर का डिटेल आपको एक बार देख लो। वोल्टेज दो सौ बीस वोल्ट है, रनिंग कैपेसिटर बीस M F D, frequency fifty hertz, ampere ढाई, kilowatt point three seven, H P point five, protection I P fifty five. I T I P fifty five protection में क्या होता है, वाटर प्रूफ और डस्ट प्रूफ नहीं होता, बस उनसे सेफ्टी होती है। अब जैसे पानी का अगर I P fifty five में हल्का फुल्का छींटे होंगे तो तो मोटर में दिक्कत नहीं आएगी, अगर पानी होगा तो पानी चला जाएगा मोटर में। I P sixty seven होता है ना, उसमें पानी नहीं जाता। तो I P sixty seven पानी में डिप करा के कोई भी काम करना होता है तो I P sixty seven हम यूज करते हैं। इंसुलेशन का क्लास है वो एफ है, एफ क्लास ठीक है इंसुलेशन, क्योंकि नॉर्मल बी ग्रेड बी आता है, एफ का सही है, बी से बेटर है। आर पी एम चौदह सौ और रनिंग जो कैपेसिटर को हमने आगे ले लिया। तो ये मोटर का बेसिकली हमारा और duty cycle, duty cycle is S one. S one का मतलब होता है कंटिन्यूअस वेटिंग। अगर मोटर कंटिन्यूअस लोड पे चलती है तो हमें एस वन ड्यूटी साइकिल की मोटर खरीदनी होती है। अगर हमारी मोटर कंटिन्यूअस लोड पे नहीं है, बीच बीच में है, तो S two, S three, S four duty cycle अलग आते हैं, फिर हम उसकी खरीदते हैं। ठीक है, अभी मैं रनिंग में प्रैक्टिकल आपको करा के दिखाता हूँ। अब ये कनेक्शन जो है ना कर दिया है, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये कॉन्टैक्टर है और ये कॉन्टैक्टर देख लो, ये दिखा दूँ सही ढंग से कनेक्शन को। और ये हमारी बटन है स्टार्ट और स्टॉप, ये स्टॉप की स्टार्ट की। अगर मैं इस बटन को दबाऊंगा, कोई तार हिल गया ना, अब मैं इसको स्टार्ट करूंगा, ठीक है, ऑन, और ये ये कॉन्टैक्टर आप देख लो, ये इसका स्टार्ट बटन है, तो मैं ये प्रेस करता हूँ स्टार्ट स्टॉप, और ये कॉन्टैक्टर एक बार दिखा दो, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये बेसिकली SINGLE PHASE MOTOR का स्टार्टर के साथ चलाना, reverse forward डायरेक्शन चेंज करना, ये इसमें मैंने आपको बता दिया। तो मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि एक्चुअल हमारे हमारे training क्लासेस हैं जिसमें P L C, SCADA, H M I drives, hydraulic, pneumatic, C N C machine maintenance, ये सब उसमें इंक्लूड होता है। और साथ ही साथ हम C N C V M C programming भी कराते हैं जिसमें DELCAM ऑटोकैड भी है। तो C N C V M C programming की जो कॉस्ट है वो फोर थाउजेंड है, DELCAM ऑटोकैड साथ में करते हो तो एक हज़ार रुपये और देना पड़ता है। और जो AUTOMATION का पूरा पैकेज करते हो तो I think something सात आठ हज़ार रुपये कॉस्ट इसकी लगेगी। तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप कोर्स ज्वाइन करते हैं। और आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब। ओके।